Hi friends, welcome to my channel. मैं हूं श्रद्धा, एक नया वीडियो लेके आई हूं। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अपना एक कुर्ता सेट शेयर करने जा रही हूँ। ये कुर्ता सेट मैंने Satin सिल्क के फैब्रिक से बनाया है। ये फैब्रिक मैंने सिक्स मंथ पहले एक Shopping Haul video शेयर किया था, उसमें आप लोगों के साथ शेयर किया था। वीडियो काफ़ी डिले हो गया। फर्स्ट ये था कि पहले तो मुझे कोई मेरे घर में आसपास टेलर नहीं मिल रहा था। सेकंड, फिर थोड़ी बहुत मुझे स्टिचिंग आती है, that's why that's why थोड़ा एक लालच टाइप का अंदर होता नहीं कि मैं खुद ही सिल लूँ, बट इसमें लाइनिंग लगाना था एंड था तो काफ़ी स्लिपी था, डेट्स वाई मैंने नहीं सिला, मैंने दूसरे को दिया एक लोग को सिलने के लिए और वो ख़राब हो गया था। <laughs> मतलब उसकी फिटिंग, फिनिशिंग, और जैसे Satin सिल्क है, Plain fabric है फ्लोई सा, तो जब तक अच्छी फिनिशिंग नहीं आएगी तब तक वो अच्छा नहीं लगता। और थोड़ी सी फिटिंग वगैरह भी बेकार हो गई थी, ख़राब हो गया ख़राब हो गया सोच के मैंने, बोलते ना मैंने कि संतोष कर लिया था कि छोड़ो गया तो गया। और हाँ, खाली मेरा कुर्ता ही बर्बाद हुआ था क्योंकि मैंने खाली कुर्ता ही सिलने को दिया था। प्लाजो उसका जो बॉटम है वो मैंने सोचा था मैं खुद स्टिच करूँगी, उसमें लाइनिंग नहीं लगाना था, डेट्स वाई. तो यहाँ आई, फिर माइंड फ्री माइंड में मैंने उसको देखा, उसको फिर से खोला वगैरह और मैंने ठीक किया, तो अभी वो पहनने लायक हो गया है। और मेरी चार पांच सर सब्सक्राइबर ने मुझसे पूछा भी था कि जो तुमने एक Satin सिल्क का फैब्रिक लिया था कुछ उसका बनाया या नहीं बनाया, तो फिर मैंने सोचा इसका वीडियो ही बना देती हूँ। ये था वो फैब्रिक जिससे मैंने ये कुर्ता सेट बनवाया है। कुर्ता सेट सिंपल सा प्लेन सा कुर्ता बनवाया है। यहाँ पर ये देख रहे हैं आप लोग, गोटा पट्टी की वाली लेसेस लगवाई हैं दोनों साइड में, बस ओनली साइड में लगवाई हैं, नीचे नहीं लगवाई। नीचे अब नहीं चलती है, बहुत पहले नीचे वाला फैशन चलता था बट अभी नीचे नहीं चलती। और ये स्लीव्स पर थोड़ी सी डिज़ाइन है, नेक वगैरह एकदम सिंपल सा है। ये देख रहे हैं, अभी भी इसमें अच्छे से फिनिशिंग नहीं आई, बाकी आयरन वायरन करने पर पहनने पर नहीं दिखता है। प्लाजो मैंने खुद से बनाया है, थोड़ा सा फ्लेयर वाला, बहुत ज़्यादा ऐसे घेर वाला नहीं है। साढ़े चार मीटर फैब्रिक था मेरा ये, हंड्रेड रुपीज़ मीटर का ये है। तो मैं इसको अब आप लोगों को स्टाइल, हाँ इसके साथ मैंने दुपट्टा भी लिया था एक फुलकारी वर्क का। ये दुपट्टा मैंने अपने दुपट्टा कलेक्शन वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर किया था। तो ये था टू हंड्रेड या टू फिफ्टी का दुपट्टा था, और फिफ्टी का फैब्रिक था, टू फिफ्टी का दुपट्टा था।
तो सेवन हंड्रेड में मेरा ये ड्रेस सेवन हंड्रेड और शायद फिफ्टी रुपीज़ की लाइनिंग थी तो सेवन फिफ्टी का ये मेरा सारा ड्रेस बना है। जो फैब्रिक लेके ड्रेस बनते हैं ना, वो काफ़ी स्टाइलिश और आप उसमें मतलब बहुत वेराइटीज़ चूज़ कर सकती हैं और उसे एक ही ड्रेस को मल्टीपल तरीक़ों से यूज़ कर सकती हैं। जो आप पूरा ड्रेस ख़रीदते हैं, वो काफ़ी टिपिकल सा, कॉम्प्लिकेटेड सा होता है, उसका वो पूरा सेट एक साथ पहना जा सकता है, बस। बहुत ज़्यादा से ज़्यादा हुआ तो दुपट्टा आप अलग यूज़ कर सकती हैं, बट उसमें भी मोस्टली वो लेसेस दे देते हैं जो आपको वो फील माइंड में देता है कि इस सूट का दुपट्टा नहीं है, इस सूट का दुपट्टा नहीं है, मतलब किसी और सूट पे पहनो तो वो आपको उसकी फील देता रहेगा कि दुपट्टा इस पर अच्छा नहीं लग रहा है, अच्छा नहीं लग रहा है। पर ऐसे जब आप लेते हैं ना कंट्रास्ट वगैरह या फैब्रिक लेके जब बनाते हैं तो इन्हें आप मल्टीपल तरीक़ों से यूज़ कर सकते हैं। इसकी कुर्ती जैसे अभी सब ये कुर्ती है, मैं इस कुर्ती को किसी भी बॉटम के साथ पहनूं, वो मतलब वो बिल्कुल ये नहीं कहेगी कि ये मतलब नहीं मैं इसमें के साथ की नहीं हूँ, मुझे इसके साथ मत पहनो, बहुत अच्छे से। और ग्रे कलर तो ऐसा इस समय तो ऑन ट्रेंड है ही है, और ऐसा कलर है जिसे आप मल्टीपल तरीक़ों से मिक्स एंड मैच कर सकते हैं बहुत ईजिली। अभी यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ फाइव टू सिक्स वे शेयर कर रही हूँ इसको स्टाइल करने का। सिक्स वे स्टाइल करने के बाद और भी आइडियाज़ हैं, बट मैंने फिर वीडियो बहुत बड़ा हो जाता, मतलब इसे कम से कम दस बारह तरीक़ों से पहना जा सकता है और सब एक से एक लगेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और देखिए मैं यहाँ पर मैंने इस कुर्ता सेट को किस तरह स्टाइल करके दिखाया हुआ है।
Look number one look number one में मैंने इस कुर्ता सेट को सिंपली एक नेकलेस के साथ कैरी किया हुआ है। यहाँ पर मैंने दुपट्टा नहीं लिया है। आप इसे विदाउट दुपट्टा भी पहन सकते हैं, काफ़ी प्रिटी लग रहा है बिना दुपट्टे के भी। साथ में मैंने एक नेकलेस कैरी किया हुआ है। यहाँ पर मैं फुटवेयर पहनना भूल गई थी।
इन सेकेंड लुक मैंने पूरा कुर्ता सेट पहना है दुपट्टे के साथ। तो ये जो दुपट्टा मैंने अभी आप लोगों को दिखाया वही है। इस दुपट्टे को मैंने इसके साथ लेने के लिए ही बाय किया था। तो ये दुपट्टे के साथ भी काफ़ी प्रिटी लग रहा है। आप छोटे मोटे फंक्शन के लिए इसे ट्राई कर सकते हैं, अच्छा लगेगा। और ग्रे कलर ऑन ट्रेंड है भी। तो बढ़ते हैं लुक नंबर थ्री पर। लुक नंबर थ्री में मैंने इस कुर्ता सेट को एक शॉर्ट जैकेट के साथ पहना है। और आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको कौन सा लुक सबसे अच्छा लगा, किस तरह से ये ड्रेस सबसे ज़्यादा आपको कौन से टाइप में अच्छा लगा। यहाँ पर मैंने एक नेकलेस भी साथ में कैरी किया हुआ है। मेरे हेयर थोड़े फ्रिजी फ्रिजी से दिख रहे होंगे, मेरे एक्चुअली हेयर वॉश करने वाले थे बट मैंने किया नहीं, बृहस्पतिवार था इसलिए। Look number four look number four को मैंने सेम कुर्ता सेट को एक रेड दुपट्टे के साथ पेयरअप किया है। एक्चुअली ना रेड और पिंक, यहाँ पर आप पिंक के साथ भी कर सकते हैं, मेरे पास पिंक भी है बट एट डेट टाइम यहाँ मैं लद्दाख लेके नहीं आई हूँ। बाकी बांधनी दुपट्टा है मेरे पास पिंक कलर का, वो भी इसके साथ बहुत अच्छा लगेगा, बंधेज वाला गोटा पट्टी क्योंकि इसमें लेस लगी है। अगर आप इसे शादी फंक्शन या कुश्ती पार्टी में इस तरह दुपट्टे को स्टाइल कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा लगेगा। और छोटे मोटे फंक्शन, इवन अगर आप गर्ल्स हैं तो इसे
शादी वगैरह में भी ट्राई कर सकते हैं। सेम कुर्ती को नेक्स्ट लुक में एक वाइट पैंट के साथ पहना है। इसे आप बाहर जा रहे हैं ऐसे ही शॉपिंग या कहीं भी कुछ भी, थोड़ा सा नेक के पास सुना सुना लग रहा था, इसलिए मैंने साथ में ये अपना मल्टी कलर का एक नेकलेस पेयर किया हुआ है। आप नेकलेस के जगह यहाँ पर स्टॉल भी कैरी कर सकते हैं। स्टॉल भी ऐसे नेक पे लपेट के जो आगे को करके लगाते हैं ना, वैसा कुछ, तो स्टॉल के साथ भी अच्छा लगेगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट लुक में। नेक्स्ट लुक में मैंने सेम कुर्ती को पहना है एक स्कर्ट के साथ और यहाँ पर भी मैंने एक स्टेटमेंट नेकलेस पहना हुआ है। इसमें आप दुपट्टा और विदाउट दुपट्टा दोनों तरह से ट्राई कर सकते हैं। मैं दोनों टाइप का आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए एक सिंपल से, यहाँ पर आज मेरे <laughs> बाल थोड़े नहीं अच्छे दिख रहे हैं। एक्चुअली बाल मेरे मैंने बताया ना वॉश करने वाले थे, बट बृहस्पतिवार होने की वजह से मैंने वॉश नहीं किए। तो आप इसे दुपट्टे के साथ या विदाउट दुपट्टा दोनों टाइप से पेयर अप कर सकती हैं।
आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, वीडियो थोड़ा सा यूज़फुल लगा होगा। वीडियो बनाने का ये मोटिव है कि ज़रूरी नहीं है कि आप एक्सपेंसिव चीज़ें ही ख़रीदें तभी आप स्टाइलिश लग सकती हैं, तभी आप फैशनेबल लग सकती हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो आप मतलब कम रेंज में अच्छे स्टाइलिश ड्रेस बनवा सकती हैं, आप बजट फ्रेंडली ड्रेस बनवा सकती हैं। और मुझे नहीं लगता कि ये ड्रेस एक हज़ार रुपये में आपको महंगी है। एक हज़ार रुपये में इतनी अच्छी ड्रेस जिसके तीनों चीज़ आप इस दुपट्टे को पिंक ड्रेस के साथ लीजिए, रेड ड्रेस के साथ लीजिए, ऑरेंज ड्रेस के साथ लीजिए, ब्लू के साथ लीजिए, इस दुपट्टे को किसी भी सॉलिड कुर्ती के साथ लीजिए, सबके साथ अच्छी लगेगी। सेम विथ कुर्ती, आप इस कुर्ती को कम से कम फाइव से सिक्स बॉटम के साथ पहन सकती हैं, अलग-अलग अच्छी ही लगेगी। सेम विथ प्लाजो, इस प्लाजो को आप किसी भी प्रिंटेड कुर्ती के साथ पहनिए, जो मल्टी कलर के ब्लैकेस्ट जितने भी ब्लैकेस्ट मल्टी कलर जितना होगा उनके सारों के साथ प्रिंटेड कुर्ती के साथ ये प्लाजो बहुत अच्छे से जाएगा। पर्पज आपको समझ में आया होगा कि कम चीज़ों में आप कैसे ज़्यादा चीज़ें क्रिएट कर सकती हैं, कम कम थिंग्स के साथ ज़्यादा चीज़ें कैसे क्रिएट कर सकती हैं। मेरे वीडियो बनाने का यही मोटिव है। आप ऐसी चीज़ों में इन्वेस्ट करिए जो छोटी मोटी पार्टीज़ के लिए, छोटे मोटे ओकेज़न के लिए, और उसके बाद आप उसे आउटिंग के लिए या बाहर जा रहे हैं तो पहन सकते हैं, और फिर बाद में उसे आप घर में भी पहन सकते हैं। बाकी कुछ लोग होंगे जो बहुत ज़्यादा ट्रेंडी के पीछे भागते होंगे और ले लिया और फिर उनको बस छः महीने एक साल के बाद वो तो फैशन से आउट हो गया और पैसे भी उसमें वेस्ट हो गए। तो ऐसे पैसे मत वेस्ट करिए, ऐसी चीज़ों में इन्वेस्ट करिए जिसे आप बहुत टाइप से पहन सकें, बहुत रिपीट कर सकें, और ये ना सोचना पड़े कि मैं इसको कहाँ पहनूँ। अगर आप मेरी बात, मेरी इन बातों से रिलेट करती हैं, अगर आपको मेरी बातें सही लग रही हैं कि हाँ एक्चुअल में ऐसा करना चाहिए और ऐसा ही होना चाहिए, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, मुझे सपोर्ट करें। मेरे फिफ्टी परसेंट जो मेरा व्यू है ना, जो मेरे वीडियो देखे जा रहे हैं, इस पर फिफ्टी परसेंट अनसब्सक्राइब लोग देख रहे हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब मी। अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब भी करें। अगर वीडियो यूज़फुल लग रहा है तो फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी करें। हाँ, कमेंट करके भी बताएं कि ये ड्रेस मेरा कैसा बना है। यहाँ पर मैंने जितने लुक शेयर किए हैं इसी ड्रेस के साथ जितने, तो आपको कौन सा लुक अच्छा लगा ये कमेंट करके भी बताएं। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए आइडियाज़ के साथ, कुछ नए टॉपिक के साथ, कुछ नए एक्सप्लोर के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, keep smiling, see you soon.